वेलकम बैक टू दे चैनल ओपलुफू गाईज सार एक्जेक्ली फाइन दोस्तो फिलाल मैं हूँ नरहरपूर में नरहरपूर कांकेट से लगवक 30 किलोमेटर की दूरी पर है तो दोस्तो आज अपन आपको व्लॉग में दिखाने वाले हैं दुधावा डेम तो दोस्तो दु प्लीज आप लोग कमेंट करके जरूर बताना के क्वालिटी कैसे लग रहा है वाकी मैं यहां पास नरहरपूर में यही बड़ बम्मी के साथ आया हुआ था यहां पास उनके कोई डिलेटिवस में साधी था तो दुधावा डेम यहां से लगवक 20-30 किलोमेटर की दूरी प दूरी चे काफी लंबा काफी खुपसूरा डेम दिख रहा है आप लोगों को यह दोस्तों महारादी के उपर बनाया गया यह खुपसूरा सा डेम तो यहां पस अभी अपन ड्रोन वगर उठाते हैं आगी क्या क्लियर दिख रहा है अगला देखो ना आप लोग दूर दू कि अभी पूНदे लोगगे ऑनि अभी अभी बंड़ादी की अभी अभी बंड़ा को साज है झाल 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 तो जैसे कि आप लोगों भी दिखाया मैं ट्रोन से कितना खुटसूरा थी हुए भाई तो यहां पस मेरी एक अंटी है यहां बहुत ज्यादा एक्साइटेड व्लॉग मैने के लिए तो इनको दिखाते हैं अंटी है कैबरा देखते ही सर्मार है वो बागी मेरे को बहुत बोलते हैं कि इनका सबसे मतलब जो में था यह हाई गाइस करने के इनको सब्सक्राइब तो यहां पास इदर हमारे आकिब भाई इदर सब हमारे फैमिली वाले इदर मेरी बहन लोग मेरे बड़े बापा दरंकल दोनों दादी दरमारा फैजल यह कुछ सीन थे दोस्तों तो फिलाल टाइम आगया यहां से चाहने का तो काफी मज़ा यहां मतलब ऐसे जखाव को एक्स्प्लोड करने के बाद अब अब हमारे पास जो एना इसका जो सोनी ने गया थे वह वाला व्लॉग आएगा उसका जैपूर के जो दो तीन सीरीज बचे हैं वह आएंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल एकन भी दबा लेना तो दोस्तों आज का जो व्लॉग है उसको यहीं पे अपन एंड करते हैं खुबसूरत से विई करना चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब करना मिलते हैं पन ऐसी और अगली नहीं सांदासी वीडियो में तब तक लिए दोस्तों स्टे सेफ स्टे हल्दी बाबाए टेक क्यार